नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। दोस्तों सभी श्रद्धा से कमेंट में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे। देवों के देव महादेव सदैव आप पर अपनी कृपा बनाए रखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों पति का बहुत अच्छा समय आने से पहले औरत यह पांच काम करती है तो पति पल भर में मालामाल हो जाता है। पति का बिजनेस कई गुना तरक्की करता है, उसे अमीर होने से कोई भी नहीं रोक सकता। दोस्तों एक नारी अगर चाहे तो पुरुष को बर्बाद कर सकती है और अगर नारी चाहे तो पुरुष को रंग से राजा बना सकती है। एक नारी घर को बनाती है और बिगड़ती भी है। कोई नारी अचानक से पांच काम करने लगे तब उसका पति मालामाल हो सकता है। माता लक्ष्मी स्वयं ऐसे घर में अपना आवास बना लेती है। सुख समृद्धि धन चुंबक की तरह खींचा चला आता है। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर लें। तो दोस्तों चलते हैं और सुनते हैं गुरुजी से कि वह क्या कहते हैं इसके बारे में।
दोस्तों नंबर एक, जो महिला अचानक सुबह सूर्योदय से पहले जल्दी उठने लगे, घर की साफ सफाई में उसकी रुचि बढ़ जाए, जिम्मेदारियों को निभाने लगे, तो वह महिला ईश्वर की कृपा पा लेती है और उसका पति कोई भी कार्य कर ले सफल जरूर होता है, क्योंकि इनके साथ स्वयं महालक्ष्मी खड़ी होती है। दोस्तों नंबर दो, अचानक ईश्वर में आस्था रुचि बढ़ जाना। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जब कोई नारी सच्चे दिल से पूजा पाठ में लीन हो जाती है तब वह समस्त देवी देवताओं की कृपा पा लेती हैं। नारी के साथ स्वयं महालक्ष्मी खड़ी होती, ऐसी नारी का पति पल भर में धन से मालामाल हो जाता है, इसका व्यापार कई गुना बढ़ जाता है। दोस्तों नंबर तीन, अचानक जो महिला बड़ों का मान सम्मान करने लगे, वह अपने मुख से मीठा बोलने लगे, लोगों का उसके मीठे बोलने से आकर्षित होना और उसके हृदय में ममता का वास होना, तो वहां पर अस्थायी रूप में माता सरस्वती वास कर लेती है। महिला का पति कई ऊंची बुलंदियों को छू लेता है। ऐसी महिला के दर्शन करना भी किसी चमत्कार से कम नहीं है। दोस्तों नंबर चार, अचानक से पत्नी सुबह के समय पति के पांव दबाने लगे। बताया जाता है कि पुरुष के पैर से घुटनों तक लेकर का जो भाग होता है वह शनिदेव का होता है और वही स्त्री के कलाई की उंगलियों तक का जो भाग होता है वह शुक्र देव का होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब भी शनि पर शुक्र का प्रभाव पड़ता है तो धन की प्राप्ति अवश्य होती है। इसलिए लिए जब स्त्री अपने पति की पैरों को दबाती है तो उस समय धन का एक ऐसा योग बनता है कि आप मालामाल हो सकते हैं और आपको कभी भी धन की परेशानी नहीं होगी। इसी कारण महालक्ष्मी विष्णु जी के पांव दबाती है। दोस्तों नंबर पाँच, आचार्य चाणक्य के अनुसार अचानक इस तरह की इच्छाएं सीमित हो जाएं, तब उस घर में महालक्ष्मी का वास हो जाता है और ऐसी स्त्री का पति धन दौलत से मालामाल हो जाता है, मिलता है मान सम्मान, क्योंकि जहां पर इच्छाएं सीमित होती है वहां पर दौलत का वास हो जाता है। दोस्तों, हमारे वेद पुराण में स्त्रियों के बारे में कई ऐसी जानकारी बताई गई है जिसे जानकर आप बिना पूजा पाठ मालामाल हो सकते हैं। आज हम आपको जो बताने वाले हैं उसे अगर कोई पुरुष अपने जीवन में उतार ले तो उसे बिना पूजा पाठ के ही सारा फल मिल जाता है। आपको बता दें कि जो व्यक्ति एकदम सवेरे सवेरे औरत की यह चीज देख लेता है तो उसका भाग्य चमक उठता है, उस व्यक्ति का नसीब खुल जाता है। दोस्तों, महिलाओं में उनकी एक चीज बहुत खास होती है। आप सुबह सुबह इसके दर्शन जरूर करें, आप विश्वास नहीं करेंगे, आपको बहुत सारा वो फल मिल सकता है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। लेकिन औरत की यह चीज जरूर देखनी चाहिए। सबसे पहली बार जब आप सुबह सुबह बिस्तर से उठे तो सबसे पहले औरतों के कानों को जरूर देखें, क्योंकि जो कान के पीछे का हिस्सा होता है, शास्त्रों में वेद पुराण के अनुसार इस हिस्से पर माता लक्ष्मी का स्थायी रूप से निवास होता है। ऐसे में स्त्रियों के कान के पीछे वाले हिस्से पर चुमकर स्पर्श करके महालक्ष्मी का सम्मान जरूर करें और सुबह सुबह करने वाले व्यक्ति महालक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त करते हैं। आपकी बंद किस्मत के ताले खुल सकते हैं, कभी भी पैसों की किल्लत नहीं झेलनी पड़ती। लेकिन याद रहे, महिलाओं के प्रति आपके मन में गंदे विचार नहीं होने चाहिए तो मां लक्ष्मी क्रोधित हो सकती है। दोस्तों, महालक्ष्मी महिलाओं के पांच हिस्सों पर वास करती है। सुबह सुबह जब आप उठे तो माथे पर सिंदूर से सजी संवरी महिला के दर्शन जरूर करें, क्योंकि महिलाओं के मांग पर भी महालक्ष्मी का स्थायी रूप से निवास स्थान माना गया है। हमारी शास्त्रों में बताया जाता है कि महालक्ष्मी महिलाओं के सर पर वास करती है और इसी कारण महिलाएं अपने माथे पर कुमकुम लगाकर या मांग में सिंदूर भर माता लक्ष्मी को सम्मान देती है। महालक्ष्मी हमें धन प्रदान करती है। इसी कारण से महिलाओं के सिर के जो ऊपरी भाग होता है जहां पर सिंदूर लगाया जाता है, उससे आप सुबह सुबह दर्शन जरूर करें। ऐसा करने से सीधे तौर पर मां लक्ष्मी की कृपा उस व्यक्ति को प्राप्त होती है जो मांग भरी महिलाओं के दर्शन कर लेता है। दोस्तों, जब आप सुबह सुबह उठे तो सबसे पहले स्त्री चरणों के दर्शन जरूर करें। बहुत ही शुभ माना गया है। स्त्री के चरणों में भी सभी प्रकार के सुख होते हैं। व्यक्ति के बुरे कर्मों को कम करने में स्त्री के चरण बहुत ही ज्यादा शुभ परिणाम देते हैं। भगवान कृष्ण जी बताते हैं, जो व्यक्ति स्त्री का सम्मान करता है वह ईश्वर का प्रिय रहता है। आदरणीय व्यक्ति के चरणों को देखने पर या उन्हें स्पर्श करने पर भगवान की कृपा प्राप्त होती है। छोटी छोटी कन्याओं के दर्शन करने पर व्यक्ति महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त करता है। दोस्तों, जब सुबह सुबह आप उठे तो स्त्री की नाभि के दर्शन भी जरूर करनी चाहिए, क्योंकि स्त्री की नाभि में माता पार्वती का वास होता है। माता पार्वती की सभी शक्तियां नाभि में समाहित है।
क्योंकि स्त्री देवी का रूप मानी जाती है। इसी कारण संसार में समस्त स्त्री के नाभि में माता पार्वती का अस्थायी रूप से वास होता है। इसलिए सुबह सुबह सच्चे मन से माता को याद करें और आप नभी के दर्शन करें, आपका भाग्य चमक जाएगा। माता रानी आपके सभी बिगड़े कार्य अवश्य पूर्ण करेंगे। दोस्तों, आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ रहा है तो इससे छुटकारा पाने के लिए कुछ शास्त्रीय उपाय भी अपना सकते हैं। दोस्तों, प्रति शनिवार को पीपल को जल चढ़ाकर उसकी पूजा करेंगे तो धन समृद्धि में बढ़ोतरी होगी, इस बात का भी ख्याल रखें। और दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण को बांसुरी अति प्रिय है। घर में बांसुरी रखी होती है तो वहां के लोगों में परस्पर प्रेम बना रहता है और साथ ही सुख समृद्धि भी बनी रहती है। आप अपने पर्स में माता लक्ष्मी की एक तस्वीर जरूर रखें। माना जाता है कि ऐसा करने से कहीं ना कहीं से पैसे आपके पर्स में आ ही जाएंगे। आपका पर्स कभी भी खाली नहीं होना चाहिए। अपनी जेब में हमेशा कमलगट्टे जरूर रखें। ऐसा करने से आपको कभी भी पैसों की कमी नहीं होगी। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर सदैव बनी रहेगी। अगर आप अपने पर्स में पैसा टिकाना चाहते हैं तो वास्तु के अनुसार ऐसे चीजें अपने पर्स में कभी भी ना रखें, जैसे कि खाने की चीजें। अपने पर्स में धार्मिक चीजें और पवित्र चीज ही रखे हैं। आप चाहे तो हमेशा रुद्राक्ष साथ ही रखें, तो ऐसे में आपकी बरकत हमेशा बनी रहेगी। अगर आप पैसा ज्यादा खर्च करते हैं तो ऐसे में अब आपने पर्स में लहसुन की कली रख दे। ऐसा करने से आपके पैसे जल्दी से खर्च नहीं होंगे, साथ ही बरकत बनी रहेंगी। लहसुन की कली को आप लाल रंग के कपड़े में बांधकर अपने पर्स पर रखिए। हर गुरुवार को तुलसी के पौधे में दूध अर्पित करने से आर्थिक संबंधों की वृद्धि होती है। बरगद के वृक्ष की छांव में अगर कोई पौधों को उगाया गया है तो उस मिट्टी से खोदकर निकाले और अपने घर में लगाई। यह जिस गति से यह पौधा बढ़ेगा उतनी ही गति से आपकी समृद्धि में वृद्धि होगी। माह के पहले बुधवार की रात्रि में कच्ची हल्दी की गांठ भगवान श्री कृष्ण को अर्पित करें और अगले दिन गुरुवार को उसे पीले धागे में बांधकर अपनी दाहिनी भुजा पर धारण करें। संपन्नता में वृद्धि होगी। धन रखने के स्थान पर पान के पत्ते में शमी की लकड़ी को लपेट कर रखने से धन का अभाव कभी नहीं रहता। नियमित रूप से केले के वृक्ष में जल अर्पित करने और दोनों समय शुद्ध घी का दीपक जलाने से आर्थिक समृद्धि प्राप्त होती है। तो दोस्त, आपका यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपके पास कोई भी सवाल नहीं तो येस लिखने से वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। धन्यवाद।